Hello everyone, welcome to Rajen roy edits. तो आज का वीडियो कुछ स्पेशल होने वाला है क्योंकि आज मैं खुद का photo editing करने वाला हूं। अगर आपको भी इस तरह का photo editing सीखना है तो वीडियो के एंड तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का भी प्रेस कर लीजिए। अगर आपने मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया तो मेरा यूज़र नेम rajroy444 है या लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले Snapseed एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। उसके बाद प्लस पे क्लिक करके फ़ोटो को ऐड कर लेंगे। फ़ोटो ऐड होने के बाद नीचे टूल में क्लिक करेंगे, यहाँ नीचे। उसके बाद ट्यून इमेज में क्लिक करेंगे और इसका सैचुरेशन को इंक्रीज़ करेंगे करीब इतना। इसका एम्बियंस को भी हल्का इंक्रीज़ करेंगे। उसके बाद शेडो को भी हल्का इंक्रीज़ कर देना है। उसके बाद यहाँ ऊपर में क्लिक करेंगे। उसके बाद व्यू एडिट में क्लिक करेंगे। उसके बाद ट्यून इमेज में जाके ब्रश में क्लिक कर देंगे। उसके बाद इसको यहाँ से इन्वर्ट कर देंगे और इसको फेस में से इरेज कर देंगे। तो मैं जल्दी जल्दी कर लेता हूँ बिना कोई टाइम वेस्ट किए। इरेज हो जाने के बाद यहाँ से टिक करके यहाँ से बैक हो जाना है। उसके बाद टूल में क्लिक करके सिलेक्टिव में जाएंगे। उसके बाद जहाँ आपका डार्क पार्ट है इसको वहाँ पर रख के इसका ब्राइटनेस को इंक्रीज़ करेंगे। आप अपने फ़ोटो के हिसाब से ब्राइटनेस को इंक्रीज़ कर सकते हैं। इसको हैंड पर भी कर लेंगे कुछ इस प्रकार से। आपको जहाँ जहाँ लगे कि आपका ब्लैक पार्ट है उसको यहाँ पर रख के उसका ब्राइटनेस को इंक्रीज़ कर देना है। उसके बाद टूल में क्लिक करेंगे। टूल में क्लिक करने के बाद ट्यून इमेज में जाएंगे और इसका सैचुरेशन को इंक्रीज़ करेंगे।
उसके बाद ऊपर इस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे, व्यू एडिट में जाएंगे और ट्यून इमेज में क्लिक करके ब्रश में क्लिक कर देंगे। उसके बाद इसका साइज 75 रख के लिप को कुछ इस प्रकार से कलर कर देंगे। उसके बाद यहाँ टिक करके इसको बैक कर लेंगे और फ़ोटो को सेव कर लेंगे। फ़ोटो सेव हो जाने के बाद फ़ोटो को लाइटरूम एप्लीकेशन में ओपन कर लेना है। उसके बाद लाइट में क्लिक करके इसका कॉन्ट्रास्ट को माइनस करेंगे, हाईलाइट को इंक्रीज़ करेंगे, शेडो को भी हल्का इंक्रीज़ कर देंगे, वाइट को इंक्रीज़ और ब्लैक को माइनस करेंगे और कलर में क्लिक करके इसका वाइब्रेंस को इंक्रीज़ करेंगे और टेम्परेचर को हल्का इंक्रीज़ कर देंगे। उसके बाद मिक्स में क्लिक करके ऑरेंज कलर का सैचुरेशन को माइनस करेंगे। उसके बाद इसका ल्यूमिनेंस को हल्का इंक्रीज़ करेंगे और रेड में क्लिक करके इसका ह्यू को माइनस करेंगे और सैचुरेशन को हल्का इंक्रीज़ कर देंगे। उसके बाद ग्रीन में इसका ह्यू को थोड़ा माइनस करेंगे अपने फ़ोटो के हिसाब से। उसके बाद कुछ नहीं करेंगे। उसके बाद इफेक्ट में क्लिक करके इस सबको भी थोड़ा थोड़ा इंक्रीज़ कर देंगे। विग्नेट को माइनस करेंगे, इसको भी माइनस कर देंगे। उसके बाद डिटेल में क्लिक करके शार्पनेस को इतना इंक्रीज़ करेंगे, मास्किंग को भी इंक्रीज़ कर देंगे, नॉइज़ रिडक्शन को हल्का इंक्रीज़ करेंगे, कलर नॉइज़ को भी हल्का इंक्रीज़ कर देंगे और स्मूथ को फुल कर देंगे। अगर आप चाहे तो फेस को स्मूथ कर सकते हैं। तो फेस स्मूथ हो जाने के बाद फ़ोटो कुछ इस टाइप का दिख रहा है। अगर आप photo editing related video पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। Thank you.